तो फाइनली दोस्तों ola S1 air scooter की Next Payment Window की डेट रिवील हो गई है। साथ ही payment करने से पहले आपको कुछ कुछ बातों का ध्यान रखना है, जो कि आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूं। तो यहां पर लास्ट मंथ ओला इलेक्ट्रिक ने बोला था कि वो अपने इस स्कूटर की Next Payment Window जुलाई में ओपन करने वाले हैं, जो कि पहले अठारह जुलाई को ओपन की जानी थी, लेकिन जुलाई मंथ भी अब एंड होने वाला है और अब जाकर कंपनी ने इसकी डेट को रिवील किया है। यहाँ पर भावेश अग्रवाल जी ने अभी ट्विटर हैंडल पर अपने एक ट्वीट किया है, जिसमें कि वो ola S1 air की PAYMENT Window 28 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक ओपन करने वाले हैं। तो जिन भी लोगों ने इसको ट्रिपल नाइन रुपीज़ देकर रिजर्व किया हुआ है, उनके लिए ये काफ़ी बढ़िया मौका है इस स्कूटर को एक लाख दस हज़ार की price में बाय करने का, क्योंकि कंपनी ने जब ये स्कूटर लॉन्च किया था तो उस टाइम पर इसकी price अस्सी हज़ार रुपये थी। फिर जून मंथ में जैसे ही नई सब्सिडी रिवाइज होती है तो इस स्कूटर की price को कंपनी ने बढ़ाकर एक लाख दस हज़ार कर दिया और अब तीस जुलाई के बाद में अगर आप इसको परचेज करते हैं तो इस स्कूटर की price एक लाख बीस हज़ार रुपये हो जाएगी। तो यहाँ पर कंपनी अपने ola s1 की price मंथ बाय मंथ यहाँ पर बढ़ाने में लगी हुई है, जो कि देखा जाए तो बिल्कुल गलत है। बाकी ये कंपनी की सेल करने की पुरानी स्ट्रेटेजी है, जिससे कि लोग और दूसरी कंपनी पर ना जाकर ola S1 air को ही बाय करें, क्योंकि इस टाइम पर यही स्कूटर सस्ता है। बाकी तीस जुलाई के बाद में ola s1 air और एथर फोर फिफ्टी एस में कोई ज़्यादा फर्क नहीं रहेगा। वहीं ola s1 air की delivery अगस्त से स्टार्ट की जाएगी, जो कि अगेन बेंगलोर कस्टमर को ही पहले दिया जाएगा, उसके बाद में अदर स्टेट में इसकी delivery की जाएगी। बाकी delivery के लिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ेगा आप सभी को, क्योंकि कंपनी अभी इसकी payment लेकर कम से कम एक महीना ईजिली कस्टमर को रुलाने वाली है। और अगर अपने इस स्कूटर को अभी हाल ही में रिजर्व किया है तो फिर आपको इसकी delivery सितंबर अक्टूबर तक जाकर देखने को मिलेगी। नेक्स्ट दोस्तों, जुलाई को जैसे ही इसकी PAYMENT WINDOW OPEN होगी तो हर बार की तरह इनकी मोबाइल एप्लीकेशन क्रैश हो जाती है, तो इस बार भी आपको कुछ इसी तरीके का प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। ईएमआई का ऑप्शन बहुत ही कम लोगों को देखने को मिलेगा, तो जो भी लोग ईएमआई पर बाय करने की सोच रहे हैं वो थोड़ा सा यहाँ पर देख कर करना। वहीं अभी तक PAYMENT WINDOW OPEN होने का टाइम तो नहीं पता चला है, बट आप अपनी मोबाइल एप्लीकेशन पर सत्ताईस जुलाई की रात से ही इसको ट्राई करते रहना, क्योंकि हर बार की तरह ये PAYMENT WINDOW थोड़ा सा पहले ही ओपन कर देते हैं। इसके अलावा अभी थोड़ा सा टाइम है PAYMENT WINDOW OPEN होने में, तो इसकी जो payment है, delivery है और शोरूम से delivery का प्रोसेस के बारे में भी डिटेल सामने आ जाएगी। तो आप अभी से आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.